हेलो फ्रेंड्स, आसी स्टिचिंग में आपका स्वागत है, आज मैं 5 से 6 साल की बेबी के लिए गाउन बनाना बताऊंगी, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर करिएगा, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, यह मैं गाउन का कपड़ा ले हूँ, और यह लाइनिंग वाला कपड़ा है, यह 2 मीटर कपड़ा है, तो सबसे पहले हम यह लाइनिंग वाली कपड़ की कटिंग करेंगे, उसके बाद से हम मेन कपड़े की कटिंग करें के लिए मैं यह कपड़ा ले हूँ, यह कपड़ा पहले से टू लेयर में फोल्ड था, अब हम इसको फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे, कपड़े को मैं फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे, इसकी लंबाई रहेगी 12.5 इंच, और सबसे पहले हम यहां सोलडर का निसान लगाए लगाएंगे, तो सोल्डर है 11 इंच, उसका हाफ लेंगे हम, 5.5 इंच पे निसान लगा लेंगे, और आर्म होल का निसान हम, 5 इंच पे लगाएंगे, आर्म होल की लंबाई 5 इंच और नेक का निसान हम 2.3 इंच पे लगाएंगे और नेक की लंबाई का निसान बैक पाइट नेक का निसान हम 2.5 इंच पे लगाएंगे और फ्रंट पाइट नेक का निसान हम 4 इंच पे लगाएंगे ऐसे मिलाके और इसको फिर ऐसे मिलाएंगे और फिर यहां से हम राउंड शेप देंगे इसको ऐसे अब यह नेक का निसान लगाने के बाद हम यहां चेस्ट का निसान लगाएंगे तो चेस्ट है 24 इंच उसका Čथा भाग आएगा 6 इंच उसमें हम 2 इंच शिलाई के लिए रखेंगे 8 इंच पे हम ऐसे निसान लगा लेंगे ऐसे और यहां भी हम गुलाई का शेप देंगे नीचे हम कमर का निसान लगाएंगे तो कमर है 22 इंच उसका चौथा भाग आएगा 5.5 इंच और यहां भी हम 2 इंच सिलाई के लिए रखेंगे तो यहां 7.5 इंच पे निसान लगा लेना है और इसको ऐसे मिला लेंगे और यहां 1 इंच उपर एक निसान लगाएंगे नीचे से और यहां से हलका सा गुलाई का सेप देंगे हम ऐसे अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे यहां हम हलका सा गहराई देंगे सोल्डर पे यह उपर की कटिंग मैं कर ली हूँ अब मैं नीचे घेर की कटिंग करूंगी यह जो कपड़ा बचा है इससे घेर की कटिंग करना है तो सबसे पहले हम इसको टू लेयर में फोल्ड करके बिछाएंगे इसको मैं टू लेयर में फोल्ड कर ले हूँ यह देखिए ऐसे अब हम इस कॉर्णर से पकड़ेंगे और यह दूसरी कॉर्णर से हम इसको ट्रेंगल के शेप में फोल्ड कर लेंगे ऐसे ट्रेंगल में हम फोल्ड कर लेंगे कपड़े को अच्छे से चारो साइट से मिलाते हुए इसको फोल्ड कर लेना है यहां मैं इसको फोल्ड कर ली हूँ अब हम उपर से यहां कमर का निसान लगाएंगे जैसे यहां कमर का निसान लगाए थे सेम उतना ही निसान यहां भी लगा लेना है तो यहां हम 7.5 इंच पे निसान लगा लेंगे और उपर से भी नाप लेंगे यहां से 10 इंच आ रहा है तो 10 इंच हम ऐसे इंची टेप को घुमाते जाएंगे और फिर गोलाई में हम निसान को मिलाते जाएंगे और उस निसान को हम डार्क कर लेंगे अब इसके बाद हम नीचे घेर की लंबाई को नापेंगे तो घेर की लंबाई हमें 25 इंच लेना है तो 25 इंच पे हम निसान लगा लेंगे और फिर उपर से हम नापेंगे ये 35 इंच आ रहा है अब इंची टेप को हम ऐसे उपर पकड़े रहेंगे और नीचे हम 35 इंच पे निसान लगाते जाएंगे इंची टेप को हलका सा खसकाते हुए ऐसे पूरी राउंड में इंची टेप को घुमाते जाना है और निसान लगा लेना है अब हम इस निसान को मिला लेंगे अब इसकी कटिंग कर लेंगे इसकी कटिंग मैं कर लेंगे यहां उपर वाले पाट में हमको थोड़ा सा कपड़ा ज्वाइंट करना पड़ेगा और ज्वाइंट करके हम जितना नीचे वाला है उतना लंबा हम इसको कर लेंगे अब हम main part कपड़ी की cutting करेंगे इस कपड़े को भी हमको four layer में fold कर लेना है और fold करने के बाद इसके उपर हम landing वाले कपड़े को रख लेंगे और इस कपड़े को हम अच्छे से उपर रख लेंगे अच्छे से चारो साइट से मिलाती हुए रख लेना है और ये चारो साइट से हमको एश्ट्रा कपड़ा कटिंग करना है ऐसे एश्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे हम और यह जो अश्ट्रा कप्ड़ा है जब हम इसको stitching करेंगे तो दोनों को एक साथ हटाईज करके जो अश्ट्रा कप्ड़ा है उसको cutting करके निकाल देंगे अब इसके बाद हम घेर की cutting करेंगे तो यह जो कप्ड़ा है इसको भी हम पहले two layer में फोल्ड कर लेंगे जैसा यह फोल्ड किये थे और फिर triangle में फोल्ड कर लेंगे अच्छे से मिलाते हुए triangle में इसको भी फोल्ड कर लेना है इसमें भी हम उपर से कमर का निसान लगाएंगे तो सबसे पहले हम 7.5 इंच पे निसान लगा लेंगे और फिर उपर से 10 इंच ऐसे इंच टेप को रखते हुए निसान लगा लेंगे गोलाई के सेप में अब इसके बाद हम लंबाई का निसान लगाएंगे तो ये 25 इंच इतना लंबा हम लाइनिंग का कपड़ा कटिंग किये थे उससे 2 इंच एश्ट्रा हम यहां निसान लगाएंगे तो यहां हम 27 इंच पे निसान लगा लेंगे और फिर इंची टेप को ऐसे उपर रखते हुए वहां नापेंगे तो 37 इंच आएगा तो इंची टेप को ऐसे घुमाते जाएंगे और 37 इंच पे निसान लगाते जाएंगे राउंड शेप में निसान लगाना है इंची टेप को घुमाते हुए और फिर उस निसान को हम मिला लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे और इसमें भी ये उपर कपड़ा छोटा हो रहा है तो यहां भी हम ये जो कपड़ा बचा है इसमें से हम वहां जोड लेंगे जोइंट करके हम सेम नीचे वाले कपड़े इतना बड़ा कर लेंगे उसको और फिर उपर के भी कटिंग कर लेंगे इसकी कटिंग हो गई है अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक जरू करिएगा वीडियो देखने के लिए थैंक यू